रूस के लिए ये बड़े जटके के तौर पर माना जा रहा है पुतन के घर में घुसना ऐसे माना जा रहा है यूकरेन का और अब तक विश्विद के बाद इसे अब तक की सबसे बड़ी हार के तौर पर देखा जा रहा है तो क्या कहीं विश्विद की हम आहट नहीं अब हम दस्तक तक पहुंच चुके हैं नमस्कार आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती आज इनी तमाम सवालों के इर्दगिर्द पूरी ये चर्चा होगी रूस यूकरेन और अमेरिका जिस तरह क्या हालाद बने है फरवरी 2022 से लगातार जारी रूस यूकरेन युद्ध में यूकरेन लगातार चौकाता रहा लेकिन हाल फिलहाल की खबर ने रूस को हैरान और अमेरिका को परिशान कर दिया है जानकारों के भी चर्चा ये है कि अभी युद्ध पूरी दुनिया को कहीं अपनी चपेट में लेकर तो नहीं रहेगा अब इसे विश्वईद की आहट नहीं दस्तक के तौर पर देखा जा रहा है ताजा अपडेट पहले जान लीजे कि यूकरेन ने रूस के कुर्स के अलाके में अपने हमले को जारी रखते हुए सीम नदी पर बने एक पुल को दोस्त कर दिया रूसी अधिकारी भी मान रहे हैं कि गुश को वो शेहर के पास यूकरेनी सेना के सौपरेशन से शेहर का जो संपर्क है वो बाकी जगों से कड़ गया है लेकिन हकीकत यह है कि युक्रेइनी सेना ने जिस पुल को धुस्त किया उसका इस्तमाल रूसी सैनिकों को जरूरी सामान के सप्लाई के लिए किया जाता था लेकिन अब पुल के गिराए जाने से इसमें रुकावट आएगी और युद्ध का इतिहास उठा कर देख लिजिए रसद की रोकने सभी युद्धों के परिणाम को पलट कर रख दिया है इधर युक्रेणी राजपती वलादिमीर जलिंस्की की ने कहा है कि हमारे सैनिक कोर्स्क में अपनी इस्तिती मजबूत कर रहे हैं जलिंस्की के मताबक कर्स्क इलाके के बदले वो रूस से युक्रेणी इलाके में किये गए कबजों को छोड़ने की मांग भी कर सकते हैं युक्रेण के शीर्श कमांडर है औलेक्जांडर सिर्स्की उनकी माने तो युक्रीनी सेना ने कुर्स के लाके में अपना सेने दफतर तक बना लिया है और अलेक्जांडर के मुताबिक इसी दफतर से सेना रूस पर हमला जारी रखे हुए है सोशल मीडिया पोस्ट पर किये गए एक वीडियो में जनरल सिस्की ये कहते हुए उन्हें सुना जा सकता है कि ये ऑफिस उस इलाके में बनाये गया है जहां पर युक्रेन का नियंतरण है वहां रूसी रक्षा मंतरी अंद्रेई ने युक्रेन के इस कदम को प्रतिक्रिया प्रूरी कदम उठाए जाएंगे युक्रेन लगातार रूसी इलाके में बढ़ा थासिल करने का दावा कर रहा है जनरल सिस्की के मताबेक युक्रेनी सैने कुर्सक इलाके में 35 किलोमीटर अंदर घुश चुके हैं 82 बस्तियों समेत 1150 वर किलोमीटर के इलाके पर कबज़ा जमा चुके हैं युक्रेन का अब तक का रूस पर ये सबसे खतरनाक हमला बताया जा रहा है यदर युक्रेन का ये कहना है कि उसकी दिल्चस्पी रूसी इलाके पर कबज़ा करने की नहीं है जानकार युद्ध में पुतिन को इसे अब तक का सबसे बड़ा जटका बता रह नक्षे से मिले अनुमानों के मताबिक साब देखा जा सकता है कि कैसे रूस के एक बड़े हिस्से यानी तकरीबन हजार वर किलोमीटर से जादा के इलाके पर युक्रेनी सेना का कबज़ा है जैलेंस्की के दावे और नक्षों के हिसाब से ये लगभग उतना ही इलाका है जतना मॉसकों ने इस साल युक्रेन में कबज़ा किया था सीमा पार से गुस्पैट शुरू करने के बाद से युक्रेनी सेना रूस में मीलों आगे बढ़ चुकी है युक्रेन ने पिछले सबता इस युद्ध में अपना सबसे साहसिक और जोखिम भरा कدم उठा लिया और एक नया आकरमन शुरू कर दिया है इंस्टिटूट आफ स्टेडी व वार के नक्षो और तिंक टैंक के हवाले से बिजनस इंसाइडर की रिपोर्ट ये खुलासा करती है युक्रेनी राश्पती वलदेमीर जेलनस्की को लगता है कि यह आपरेशन बाचीत के दौर में पीशे धकेल दिया गया है इस भीशन जटके के बाद पुतिन ने बिल्गराद में इमर्जेंसी लगाई है युक्रेन बॉर्डर से लगे रूज के कई शहरों से लोगों को सुरक्षे जगा पर शिफ्ट किया जा रहा है लेकिन रुकिए जेलनस्की के दौसाहस का एक और वो है अमेरिका की पेशानी पर बल हर फटे में टांग अडानी के आदत और खामखां के चौधरी अमेरिका को अब ये चंता सता रही है क्योंकि अब मामला आमने सामने का होने को है कुर्स में युक्रेन के तूफानी हमले और राजपती जेलनस्की के दौसाहसिक दाओं के में लगा है अमेरिका इस बात का अंकलन कर रहा है कि ये हमला इस युद्ध की राजपती को कैसे बदल सकता है साथ ही अपने हत्यारों के इस्तमाल को लेकर लंबे समय से अपने बदलते रुख के चलते अमेरिका की चंता इस बात से भी बढ़ी है कि युक्रेन की तरफ से उनके इस्तमाल से क्या जटलता पैदा होंगी। इस हमले ने रूसी और पश्चिमी देशों के नेताओं को हैरान कर दिया है। राश्पती बाइडन ने रूस और अमेरिका के संबंदों को बिना जोखिम में डाले। रूस के हमले की रौश्णी में कियेव को लगातार सशक्त बनानी की कोशिश की। जबकि पुतिन ने युक्रेन के साथ जंग को हमेशा रूस और पश्चिम देशों के बीच युद्ध के रूप में दिखानी की कोशिश की। लेकिन बाइडन इस नेरेटिव को दबाने और टकराओं को कम करने के लिए अमेरिकी नीती की सीमाय तै करने का रुख अपनाते रहे हैं। सैन ने विशलेशकों के अनुसार युक्रेन का कुर्स पर हमला दूसरे विश्वयुद्ध के बाद किसी विदेशी सेना का रूस के अंदर सबसे बड़ा हमला है। इस हमले ने वाइट हाउस के लिए कई जरूरी सवाल खड़े कर दिये हैं। क्या ये हमला अमेरिका और नेटो हत्यारों के अस्तमाल के लिए युक्रेन के लिए निर्धारित वाशिंग्टन की सीमा रिखा के दायरे को बढ़ाता है। अमेरिके प्रशाशन का कहना है कि युक्रेन के युक्रेन ने हमले की कोई अग्रिम चेतावनी नहीं दी और वाइट हाउस की जो प्रवक्ता है केरन जीन पियरे वो कह रहे हैं कि वाशिंग्टन का इससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन क्या इतना आसान है युक्रेन के इस दुसाह से खुद को अलग कर लेना। युक्रेन रूस युद्ध में अमेरिके हत्यारों के इस्तमाल को लेकर वाइट हाउस पेंटागन और विदेश मंत्राले साफ तोर पर कभी कुछ नहीं कहते हैं। लेकिन युक्रेन का यह जो पूरा दम है यह जो जिगरा है जो कलेजा है वो उनके हत्यारों पर है। सब जानते हैं कि अमेरिका और नैटों के हत्यारों का दम पर युक्रेन उचल रहा है। विरोधाबास देखिए पेंटागन के प्रवक्ता सबरीना कहती हैं हम रूस में लंबी दूरी के हमलों का समर्तन नहीं कर रहा है। यह जवाबी हमले के लिए हैं मतलब आपके कोई हमला करें तब आप जवाब दो। मैं इसकी कोई खास सीमा तैय नहीं करने जा रही हूँ। गजब है। हत्यार इनके हैं लेकिन जवाब देही किसी और की। अमेरिका युक्रेन के लिए हत्यारों का सबसे बड़ा आपूर्ती करता है सप्लायर है। इसके चलते हैं युक्रेन के नजरिये से दोनों देशों के सम्मंद सबसे ज़ादा महत्वपूर्ण बन गए है। अमेरिका आने हैं जबके पूछे जाने पर अमेरिका क्या बोलता है ये तो जवाबी हमला है। अमेरिका ऐसे भी गुम्रा करता है हम रूस में 200 मील की दूरी पर हमलों की अनुमती नहीं दे रहे हैं। और ना ही हम मॉस्को और कैमरिन पर हमले को अनुमती दे रहे हैं। हैरानी की बात यूक्रेन और अंदर घुसकर लंबी दूरी की मिसाइलों हत्यारों का अस्तमाल करना चाहता है। लेकिन रूस की एक धंकी ने अमेरिका समेथ कईयों को फिलहाल परेशान कर दिया है। पोतिन ने कुछ दिन पहले कहा था कि रूस की क्षेत्री अखंड़ता को खत्रा होने पर सभी उपलब्द साधनों का वोपयोग करेंगे और रूस के पास क्या क्या है ये पूरी दुनिया को पता है। पसके ही अमेरिका का टेंशन है। और कुर्स पर हमले ने अमेरिका की दुविधा को बढ़ा दिया है। आप अपने कमेंट कर सकते हैं क्या कुछ आप देखना चाहते हैं वो भी आप हमें बता सकते हैं। नमस्कार।